हेलो एवरीवन, नमस्कार, जय जगन्नाथ। Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? तो आज सुबह मैं ब्रेकफास्ट बना रही थी आयुष और हस्बैंड के लिए रागी की एक डोसा बना रहा हूँ। तो दो कप मैंने रागी पाउडर लिया है एंड एक कप सूजी लिया है और तीन बड़े चम्मच राइस फ्लोर लिया है। Then उसके बाद मैं इधर कर्ड इसमें मिक्स कर रहा हूँ, दो टेबलस्पून लिया है। अभी मैं इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी थोड़ा सा पानी ऐड करके। और इसमें आप कोई भी वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। तो मैं इधर कैरेट को ग्रीस कर लूँगी, कैरेट को मिक्स करूँगी और थोड़ा सा अदरक ऐड करूँगी इसमें अच्छे फ्लेवर आने के लिए। Then इसमें थोड़ा सा जीरा और सूखी ग्रीन चिल्ली कट करके इसमें मैंने डाल दिया है। अभी मैं पानी थोड़ा थोड़ा डाल के इसका एक थिक सा बैटर बनाऊंगी। डोसा के लिए जैसा बैटर बनता है थोड़ा सा, उससे थोड़ा सा थिक बनाऊंगी। तो स्वाद अनुसार नमक और जीरा डाल दिया है। अभी इसको मैं पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल के देखिए इसे बना लिया है। आप आप इसके साथ ग्रीन चटनी भी खा सकते हैं और कोई भी सब्जी के साथ खा सकते हैं, पर मैं आज केचप के साथ आयुष को दूंगी। तो ये देखिए हमारा ब्रेकफास्ट बन गया है। तो अभी मैं घर का अच्छे से झाड़ू पोछा बंद कर लूँगी। झाड़ू पोछा होने के बाद आज सैटरडे है तो बिना प्याज और लहसुन की खाना बनेगा। तो अभी मैं घर को अच्छे से झाड़ू पोछा कर लूँगी और थोड़ा सा साइकिलिंग भी करूँगी सुबह का। Then मैं मेरी मनी प्लांट को इधर थोड़ा सा स्प्रे करके पानी दे रहा हूँ। ओनियन पील होता है ना, उसका पील को मैं पानी में भिगो के रख देती हूँ और ऐसे मनी प्लांट में स्प्रे करती हूँ। तो मैंने इधर ये कहीं से सुना था तो अप्लाई कर रहा हूँ, पता नहीं रिजल्ट कैसा आएगा।
तो हाय गाइस, अभी मैं नहा के आ गया हूँ और आज से मैं थोड़ा dieting करने का सोचा है। तो पता नहीं मैं कैसे कर पाऊँगी, मैं बहुत फूडी हूँ और आज से स्टार्ट किया है। तो आज मैं मेरा लंच और इवनिंग का स्नैक्स और नाइट का डिनर सब कुछ शेयर करूँगी कि मैं क्या क्या खा रहा हूँ। और हस्बैंड और आयुष के लिए तो आ, खाना बनेगा ही। तो ऐसा है, सुबह से मैंने अभी तक सिर्फ नींबू पानी ही पिया है और दो चार ग्लास पानी भी पिया है और घर का सारा काम वगैरह वो सब हुआ है। और अभी आज मैं एक सब्जी बनाऊंगी, लोबिया का सब्जी, ब्लैक आई बीन्स के, आ, तो उसका मसाला बनाऊंगी राइस के साथ। वो वाला करी आज खाएंगे हस्बैंड और आयुष, मैं नहीं खाऊंगी सोचा है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आ, कैसा किया जाता है मैं आप सब आप सबके साथ शेयर करूंगी मेरा एक्सपीरियंस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो ये देखिए ब्लैक आई बीन्स को मैंने रात को भिगो के रख दिया था। तो एक आलू मैंने पील करके डाल दिया है। अभी इसमें हल्दी पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डाल के इसको व्हिसल लगा दूंगी चार से पाँच। तो इसके मसाले के लिए टमा एक टमाटर और अदरक लिया है, इसको अच्छे से मैं ब्लेंड कर लूँगी। Then pan में थोड़ा सा ऑयल लेके पंचफोरन ऐड कर दिया है। Then उसमें अभी मैं वो टमाटर और अदरक का प्यूरी ऐड कर दिया। तो थोड़ा सा नमक ऐड किया टमाटर को जल्दी पकाने के लिए। कुछ देर बाद अभी मैं आ, सारे पाउडर मसाला ऐड कर रहा हूँ, जैसे कि हल्दी पाउडर, रेड चिल्ली पाउडर, सब्जी मसाला, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर। ये सब को अच्छे से मैं मिक्स करूँगी कपल ऑफ सेकेंड के लिए। Then थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी इसमें, ताकि हमारा ड्राई मसाला जल ना जाए, इसीलिए। तो ये देखिए हमारा मसाला अभी बन के रेडी हो गया है। तो अभी मैं एक छोटा सा बैंगन को काट के डाल दिया है मसाला में डाल के इसको थोड़ा सा पका लूँगी। और इधर ये देखिए हमारा जो ये है ना मसाला थोड़ा सा ड्राई हो गया था, तो मैंने पानी थोड़ा सा ऐड किया और थोड़ी देर बाद उसे कुक करके निकाला। तो देखिए मसाले से साइड में ऑयल सेपरेट हो गया है और हमारा ब्रिंजल भी थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। तो मैं सारे इधर जो बॉईल करके रखा था ब्लैक आई बीन्स और आलू, इसको ऐड करके मैं मिक्स कर दिया मसाले के साथ। कुछ देर ढक के पकाया। Then उसके बाद थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया जितना ग्रेवी मुझे चाहिए था। Then थोड़ी देर और पकाया और एंड में मैंने गरम मसाला ऐड करके इसको बंद कर दिया। तो ये देखिए हस्बैंड का लंच बन के रेडी है और ये मेरा लंच है कुकुम्बर के साथ, तो ऑरेंज सॉरी ग्रेप्स और थोड़ा ये खाया है मैंने एप्पल। Then अभी इवनिंग का टाइम हो गया था, तो सा चार बजे मुझे थोड़ा भूख होने लगा, तो इसीलिए ब्राउन ब्रेड के साथ मैंने थोड़ा सा ड्राई ही फिर से रोस्ट किया था और थोड़ा सा चीज़ डाल करके मैंने इवनिंग को वही खाया था। Then हम लोग वॉक के लिए बाहर निकल गए थे, कुछ आ, पार्क वगैरह जाएंगे तो वॉक वहाँ करेंगे, अच्छा लगेगा, पर सारा पार्क बंद था, गार्डन पार्क सारा सब कुछ बंद था, इसीलिए वापस लौट रहे थे। तभी याद आया हमारा एक फ्रेंड सी बीच के साइड में उनका घर है, तो उधर आयुष को हम लोग छोड़ के, वो आयुष उनके साथ उनके बच्चे के साथ वो खेल रहा था, तो हम लोग वॉक करने के लिए बाहर आए हैं, हस्बैंड और मैं बाहर वॉक करने के लिए आए हैं। आ, तो इधर कुछ लोग आते हैं, थोड़ा बहुत लोग आते हैं वॉक करने के लिए। आ, ये स्पेस को थोड़ा आ, इधर का कमेंट छोड़ दिया है, पब्लिक वॉक कर सकते हैं। तो हम लोग इधर थोड़ा वॉक करेंगे, आप लोग ये नज़ारा थोड़ा देख लीजिए। सी के साइड में इसे वॉक करना बहुत अच्छा लग रहा था। और इधर का जो मौसम है ना बहुत गर्म है, पर इधर अभी थोड़ा सा नहीं लग रहा था, थोड़ा सा हल्का हल्का पब हवा आ रहा था। और सूरज की किरण तो देख सकते हैं आप लोग कितना तेज़ है, फिर भी अच्छा लग रहा था समंदर के साइड में इसे वॉक करना बहुत ही अच्छा लग रहा था। तो ऐसा है। तो अभी मैं आप सबको कुछ डेट्स की पेड़ दिखाऊंगी, कुछ तो नहीं बहुत सारा दिखाऊंगी कितने डेट्स आए हैं इस पेड़ में। तो ये डेजर्ट है इसीलिए डेट्स की तो क्या कहना, चारों तरफ डेट्स के पेड़ ही दिखाई देता है। ये इनका सिंबल है जैसे बोल सकते हैं। तो ये देखिए कितना रेड रेड होके ये डेट्स पक गया है। कुछ पेड़ में येलो कलर होके रखा हुआ है, पर कुछ पेड़ में ऐसे रेड कलर हो गया है। इतना आई कैचिंग और इतना अट्रैक्टिव लगता है ये देखना। हाँ, मोबाइल में इतना कैप्चर नहीं हो पा रहा है, पर बहुत ही सुंदर लगता है इस टाइम पे ऐसे डेट्स को देखना बहुत ही अच्छा लगता है। तो हम लोग ये देखते हैं, एंजॉय भी करते हैं, तो बहुत ही अच्छा लगता है। कुछ लोग डेट्स को ऐसे पिक कर लेते हैं, जो नीचे गिरा हुआ होता है वो भी ले लेते हैं, और कुछ लोग अपना पेड़ होता है तो ऐसे बैग लेके वो लोग निकाल लेते हैं, तो बहुत ही सुंदर लगता है। और सी बीच के साइड में ये जो घर होता है ना, बहुत ही सुंदर लगता है। ये लोग अपना सुबह शाम रोज़ सी को देखते हैं और उनका हवा महसूस करते हैं, कितना अच्छा लग रहा होगा उन लोगों को। तो ऐसा है, मेरा वॉक ख़त्म हो गया है। तो ये देखिए कितना पेड़ पेड़ में पूरा भर भर के आया है डेट्स। तो ऐसा है। तो ये सारा डेट्स जो है ना फिफ्टी डिग्री सेल्सियस में पक जाता है। तो इधर का गर्मी बहुत तेज़ है, इसलिए इतना अच्छा से ये डेट्स पकता है। और ये Weekend का था, तो सैटरडे Weekend है, इसलिए हम लोग घूम के आ गए थे। तो घर आने के बाद हाँ इधर हस्बैंड के लिए थाली लगा दिया है और ये मेरा थाली है, आ, कुछ फ्रूट्स। तो यहीं तक का था आज का व्लॉग। कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, अच्छा लगा लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो में। Till then bye bye, take care, lots of.